राधे राधे, जय माता दी दर्शकों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Roj kya karu में। दर्शकों, आज हम आपको बताएंगे कि आपको नाग पंचमी के दिन कौन सा कार्य करना चाहिए, कौन सा कार्य नहीं करना चाहिए, किस तरह से आपको नाग देवता की पूजा करनी चाहिए और आपकी नाग पंचमी किस दिन पड़ रही है, नाग पंचमी की शुभ मुहूर्त कौन सी है। श्रावण मास की शुक्ल पंचमी को नाग पंचमी का त्योहार मनाया जाता है। सनातन धर्म की मान्यताओं के अनुसार इस दिन नागों की पूजा का विधान है। नाग पंचमी पर भगवान शिव के गले में आभूषण के रूप में मौजूद नाग देव की पूजा होती है। नाग पंचमी पर पूजा करने से आध्यात्मिक शक्ति, अपार धन और मनोवांछित फल की प्राप्ति हो सकती है। आइए हम जानते हैं दर्शकों, इस साल नाग पंचमी का त्योहार किस दिन मनाया जाएगा और नाग पंचमी पे आपको किस तरह से महादेव की पूजा करनी चाहिए। इस वर्ष सावन शुक्ल पंचमी तिथि 21 अगस्त 2023 को रात बारह बज के इक्कीस मिनट से शुरू होगी और इसका समापन 22 अगस्त 2023 को दोपहर दो बजे होगा। ऐसे में नागपंचमी का त्योहार 21 अगस्त को मनाया जाएगा। हिंदू धर्म में सदियों से नागों को पूजने की परंपरा चली आ रही है। ऐसी मान्यता है कि नाग पंचमी के दिन नाग देवता को दूध अर्पित करने से पुण्य फल की प्राप्ति होती है। तो आप नाग देवता को नाग पंचमी के दिन दूध जरूर अर्पित करें। ऐसा नहीं है कि आप किसी नाग को दूध पिलाएं, कहीं आप स्वच्छ जगह पर किसी पात्र में थोड़ा सा दूध रख दीजिएगा। ऐसा करने से माना जाता है कि आपने नाग देवता को दूध पिलाया है। नहीं तो भगवान शंकर की शिवलिंग पर जो नाग देवता बने होते हैं उस स्थान पर भी आप दूध चढ़ा सकते हैं। नाग पंचमी के दिन अनंत, वासुकी, पद्म, महापद्म, तक्षक, कुलीर, करकट, शंख, कालिका और पिंगल नामक देव नागों की पूजा की जाती है। तो ऐसे में दर्शकों, आप नाग देवता को दूध जरूर अर्पित करिएगा। नाग पंचमी के दिन सुबह जल्दी उठकर आप स्नान करिएगा और व्रत का संकल्प लें। एक थाली लीजिएगा, उसमें हल्दी, रोली, चावल, फूल, दीप, दीपक, दूध रख लें। फिर मंदिर में ले जाकर आप नाग देवता की पूजा करिएगा। जो भगवान शंकर की शिवलिंग पर नाग देवता होते हैं या आपके आसपास कहीं भी जो नाग देवता की स्थापना की गई है तो आप वहां पर भी जाके पूजन कर सकते हैं। दूध, दही, अक्षत पुष्प से आप पूजन करिएगा, तिलक लगाइएगा, कच्चा दूध समर्पित करिएगा, गाय का होना चाहिए, चीनी समर्पित करिएगा। ऐसा करने से नाग देवता प्रसन्न होते हैं और आपके दुखों को दूर करते हैं। तो दर्शकों, जो भी भाई बहन चैनल पे पहली बार आए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम हर हर महादेव जरूर लिखें।